Okay, hello guys, my name is Pritika and तो हम डेमोग्राफी पढ़ चुके हैं और डेमोग्राफी में हम ये समझ चुके हैं कहीं ना कहीं कि इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो बहुत ही ज़्यादा है और उसे कंट्रोल में लाना ज़रूरी है। और अगर ये पॉपुलेशन कंट्रोल में नहीं आती है तो आने वाले टाइम में 2030 तक ये चाइना की पॉपुलेशन को भी क्रॉस कर जाएगी, ठीक है। तो ये कंट्रोल करने के लिए हम कहीं ना कहीं किसका सहारा लेते हैं गाइस, फैमिली प्लानिंग का। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि डेमोग्राफी समझ जाने के बाद आपको फैमिली प्लानिंग का महत्व, इम्पोर्टेंस समझ में आएगी, ठीक है। लेकिन कई बार क्या होता है कि लोग फैमिली प्लानिंग को कंफ्यूज कर जाते हैं किससे, बर्थ कंट्रोल से, कि बच्चों में डिफरेंस रखना या फिर ये ये कंट्रोल करना कि वो बच्चे कब पैदा करेंगे या कितने बच्चे पैदा करेंगे या बच्चे नहीं पैदा करेंगे। इस चीज़ को मोस्टली जो होते हैं आम जनता फैमिली प्लानिंग से कंफ्यूज कर जाती है। फैमिली प्लानिंग में सिर्फ और सिर्फ बर्थ का, बर्थ कंट्रोल का ही काम नहीं है, फैमिली प्लानिंग में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो क्या लिखा है guys, people generally confuses the term family planning, people generally confuses the term family planning with birth control, जो कि नहीं होना चाहिए। फैमिली प्लानिंग टर्म में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, सिर्फ और सिर्फ बर्थ कंट्रोल के बारे में नहीं होता है। तो हम पहले पढ़ेंगे कि according to W H O World Health Organization के द्वारा 1971 में एक डेफिनेशन दी गई थी फैमिली प्लानिंग के रिलेटेड, ठीक है। तो पहले हम पढ़ते हैं कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की क्या डेफिनेशन है फैमिली प्लानिंग के टर्म में, ठीक है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का कहना है कि a way of thinking and living, ठीक है, एक तरीका जीने का और सोचने का, दैट इज अडॉप्टेड वॉलंटरीली, जो कि अपनाया जाएगा अपनी इच्छा अनुसार स्वैच्छिक तरीके से, अपॉन द बेसिस ऑफ किसके आधार पे, आपकी नॉलेज के आधार पे, आपके एटीट्यूड रवैये के आधार पे, आपके जिम्मेदार डिसीजन लेने के आधार पे, बाय इंडिविजुअल कपल, ठीक है, चाहे वो एक सिंगल बंदा हो जिसके द्वारा ये डिसीजन लिया जाए, चाहे वो कपल हो, in order to promote the health, health को प्रमोट करने के लिए, हेल्थ को बढ़ावा देने के लिए, health and welfare of the family, health को बढ़ावा देने के लिए किसकी, फैमिली की, फैमिली ग्रुप की, and thus contribute to social development of society. और अगर फैमिली की हेल्थ प्रमोट होगी, फैमिली अच्छी रहेगी, फैमिली स्वस्थ रहेगी, तो eventually end of the day country की हेल्थ अच्छी होगी, कंट्री का सोशल डेवलपमेंट अच्छा होगा, सामाजिक विकास अच्छा होगा। तो डब्ल्यू एच ओ की डेफिनेशन कहती है अ वे ऑफ थिंकिंग, सोचने का तरीका और जीने का तरीका जो कि अपनाया जाएगा वॉलंटियरली, अपनी इच्छा से अपनाया जाएगा, जो कि निर्धारित होगा आपकी नॉलेज पे, आपके रवैये पे, आपकी निर्णय लेने की क्षमता पे, ठीक है, जो कि लिया जाएगा इंडिविजुअल द्वारा, किसी एक बंदे या कपल द्वारा, ताकि वो अपनी फैमिली की हेल्थ को प्रमोट कर सके, जिसके ऊपर निर्भर होगी आपके कंट्री की सामाजिक सामाजिक विकास, ठीक है। तो ये कहलाती है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की डेफिनेशन, जिसमें कहीं सिर्फ ये सिंगल चीज़ मेंशन नहीं है कि इसमें आप बर्थ कंट्रोल करें। हालाँकि कहीं ना कहीं बर्थ कंट्रोल के आसपास ही रिवॉल्व करती है फैमिली प्लानिंग, लेकिन सिर्फ और सिर्फ बर्थ कंट्रोल नहीं है, इसमें कहीं भी ये मेंशन नहीं है कि आप बर्थ कंट्रोल करें। इसमें लिखा है कि वो तरीका, वो जीने का तरीका अपनाएँ जिससे आपकी फैमिली का बेटरमेंट हो, फैमिली का वेलफेयर हो, फैमिली सुखी रहे, और फैमिली स्वस्थ रहेगी तो समाज स्वस्थ रहेगा, ठीक है। अब हम समझ लेते हैं कि ऑब्जेक्टिव क्या है। ऑब्जेक्टिव यानी कि फैमिली प्लानिंग का बेसिक मुद्दा क्या है, ठीक है। तो पहला मुद्दा कहता है to avoid unwanted birth. Unwanted birth family planning में बहुत बेसिक चीज़ है कि अगर हमें कोई बच्चा नहीं चाहिए, हम प्रिपेयर नहीं है, मेंटली प्रिपेयर नहीं है, हम इकोनॉमिक रूप से प्रिपेयर नहीं है एक बच्चे के लिए, हम एज की वजह से हम मेंटली प्रिपेयर नहीं है, हमारी एज कम है, या हम अभी हम किसी भी रीज़न से बच्चा नहीं पैदा करना चाहते हैं, तो हम फैमिली प्लानिंग में कई बार क्या होता है कि ऐसे कॉन्ट्रासेप्टिव्स आते हैं जिसे आप यूज़ करके सरकार द्वारा चलाई गई हैं, निरोध है, ठीक है, माला डी है, ये सारी चीज़ें आपको स्वास्थ्य केंद्र में बिल्कुल मुफ्त मिलती हैं। तो अनवांटेड बर्थ ये होता है कि आपको अनचाहा गर्भ नहीं चाहिए तो आप फैमिली कंट्रोल कर सकते हैं, आप एक इंडिविजुअल बेसिस पे, चाहे वो आप कपल के बेसिस पे ये डिसीजन ले सकते हैं, ठीक है। तो ये मुद्दा होता है फैमिली प्लानिंग कंट्रोल का। To bring about wanted birth, wanted birth यानी कि ये आपकी इच्छा वाला बर्थ है, ठीक है। आप चाहते हैं कि आप, आप अपनी फैमिली बढ़ाएँ और आप, आप बच्चे लाएँ, आप बच्चे पैदा करें, और आप कितने बच्चे पैदा करना चाहते हैं ये भी आपकी इच्छा पर है। To want wanted, to bring about wanted birth यानी कि अब आप रेडी हैं कहीं ना कहीं। कपल में फैमिली प्लानिंग का ये होता है कि आप जब कमा रहे हैं, आप एक फैमिली में, फैमिली में हैं, आप शादीशुदा हैं, अगर आप लोग की दो, आप लोग अर्निंग, आपकी अर्निंग इतनी नहीं है कि एक आप बच्चे की जिम्मेदारी उठा सकते हैं, आपकी उस, आप उसके फ्यूचर को प्लान कर सकते हैं, तो आप अभी नहीं चाह रहे हैं, आप आने वाले दो तीन सालों में बच्चा प्लान करना चाह रहे हैं, तो तब तक के लिए आप बर्थ, बर्थ कंट्रोल पिल्स या कॉन्ट्रासेप्टिव्स यूज़ कर सकते हैं, निरोध यूज़ कर सकते हैं, ताकि आप जब चाहें तब आप निरोध को और कॉन्ट्रासेप्टिव को यूज़ करना बंद कर दें और आप कंसीव कर सकें जब आप चाहते हैं अपनी इच्छा से। तो सेकंड पॉइंट कहता है ब्रिंग अबाउट वांटेड बर्थ, यानी कि आपकी वांटेड, आप चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पर है टू थर्ड पॉइंट कहता है to regulate intervals between pregnancies, ठीक है। ये बहुत ही बेसिक पॉइंट है कि जैसे मान लीजिए कि अगर आप आप पहला बच्चा प्लान करते हैं, ठीक है, और आप फाइनेंशियली अभी सिर्फ एक बच्चे के लिए तैयार हैं या फिर मेंटली सिर्फ अभी एक बच्चे की जिम्मेदारी के लिए तैयार हैं, तो आप डिफरेंस, आप दो बच्चों में अंतर रख सकते हैं, चाहे वो दो साल का हो चाहे वो तीन साल का हो। जो गवर्नमेंट गाइडलाइंस कहती है या मिनिमम जो गाइडलाइंस कहती हैं कि आपको चौबीस महीने का डिफरेंस रखना चाहिए दो प्रेगनेंसीज़ में, आ, आ, या फिर तीन साल का डिफरेंस रखना चाहिए, ठीक है, चौबीस महीने यानी कि दो साल या तीन साल का डिफरेंस रखना चाहिए। इससे सबसे बेनिफिट होता है मदर की हेल्थ को, क्योंकि जब रिसेंटली वुमेन बर्थ देती है तो उसकी बॉडी में बहुत सारे न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है, प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है और वो कहीं ना कहीं फिजिकली कमज़ोर हो जाती है और कहीं ना कहीं मेंटल डिस्ट्रेस में भी होती है। पहली बार बर्थ दिया होता है, कोई आइडिया नहीं होता, तो रिकवर करने के लिए कुछ समय चाहिए होता है, ठीक है। और अगर आप इमीडिएटली फिर एक बच्चा फिर से आप पैदा कर देंगे तो कहीं ना कहीं बॉडी पे बहुत ज़्यादा एक्सर्शन पड़ेगा और उसकी उसकी हेल्थ पे इफेक्ट हो सकता है, वो ट्रॉमेटिक हो, उसके लिए वो एक्सपीरियंस ट्रॉमेटिक हो सकता है। और अभी अभी आपने एक बच्चा पैदा किया, अभी आप एक बच्चे की जिम्मेदारी संभालना सीख रहे हैं, आपके पास दूसरा बच्चा आ जाए तो ये बहुत अच्छी बात नहीं है एक मदर की हेल्थ से रिलेटेड, ठीक है। और बच्चे की हेल्थ से भी रिलेटेड ठीक नहीं है। अगर एक बच्चा ऑलरेडी है तो आप दूसरे बच्चे को कंसीव कर लेते हो तो आप पहले बच्चे भी ठीक से ध्यान नहीं दे पाते हो, ठीक है। तो अंतर करना बहुत ज़रूरी है। ये ये डिसीजन प्रेगनेंसी का डिस्टेंस मेंटेन करने का ये कपल पे और इंडिविजुअली मदर पे डिपेंड करता है। मदर के पास ह्यूमन राइट होता है कहीं ना कहीं कि वो डिसाइड कर सकती है कि वो एक बच्चे में कितना डिफरेंस रखना चाहती है, ठीक है। तो थर्ड पॉइंट होता है कि to regulate intervals between pregnancies, ठीक है। तीसरा पॉइंट कहता है to control the time at which birth occurs in relation to the age of parents, ठीक है। हम ये भी कंट्रोल कर सकते हैं कि हमारी कौन सी एज में हम बच्चा पैदा करना चाहते हैं या हमारे हमें कौन सी एज में पैदा कर लेना चाहिए, ठीक है। तो सही मेच्योर एज तो होती है कि जब आप मेच्योर हो जाते हैं, जब आप अडल्ट होते हैं, जब आप डिसीजन लेने लायक होते हैं तो आप बच्चा पैदा कर सकते हैं। बट कहीं ना कहीं यंग एज में मदर की और मदर मदर की मेंटल मेंटल डेवलपमेंट या फादर का मेंटल डेवलपमेंट या मदर की जो बेसिकली बॉडी फिजियोलॉजी अगर अलाउ नहीं कर रही है, ठीक है, अगर बॉडी कमज़ोर है कि, किसी रीज़न से, वूम कमज़ोर है, यूट्रस कमज़ोर है और हेल्थ उतनी डेवलप नहीं हुई तो बच्चा कंसीव करना या फिर बच्चा पैदा करना या बच्चे बच्चे के बारे में सोचना एक गलत, बहुत ही गलत डिसीजन होगा फैमिली प्लानिंग के। तो सबसे पहला तरीका है कि पहले आप अपने फाइनेंसेस को मजबूत करें, पहले आप मैच्योर हो मेंटली फिजिकली, ठीक है। आप आप इस बारे में जागरूक हो कि एक बच्चे को पैदा करने में सिर्फ और सिर्फ बच्चा पैदा करना नहीं होता, उसकी उसके जन्म से लेके उसके फ्यूचर तक की प्लानिंग पेरेंट्स करते हैं कि हाँ अगर हम एक बच्चा पैदा कर रहे हैं तो हम उसकी देखभाल में क्या-क्या चीज़ें इन्वॉल्व करेंगे, उसकी हम एजुकेशन में क्या-क्या चीज़ें इन्वॉल्व करेंगे, उसकी शादी करानी है, एवरीथिंग। एंड एज रेगुलेशन में ये भी आता है कि अगर थर्टी फाइव अबव एक वुमेन है तो जल्दी कंसीव कर लेना चाहिए, बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स वगैरह यूज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि हार्मोनल डिस्टर्बेंस होने की वजह से कंसेप्शन में प्रॉब्लम आती है। तो ये भी टाइम आप कंट्रोल कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू बर्थ कंट्रोल या कॉन्ट्रासेप्टिव्स यूज़ करके। ये कहीं ना कहीं इन रिलेशन टू ये है कि आप मेंटली प्रिपेयर हो जाएँ तो आप बच्चा पैदा करें, ठीक है। अब पांचवा पॉइंट कहता है to determine the number of children in family, ठीक है। ये कहीं ना कहीं सेकंड पॉइंट से रिलेट करता है कि आप अगर फाइनेंशियली तैयार नहीं है या मेंटली तैयार नहीं है आप दो बच्चा पैदा करने के लिए, ठीक है, आप एक ही बच्चा पैदा करना चाहते हैं तो ये आपकी इच्छा है, ये इंडिविजुअल डिसीजन है, ठीक है, एक कपल का। और अगर आप चाहते हैं दो बच्चे पैदा करना तो ये भी इंडिविजुअली आपका डिसीजन है। अगर आप पांच बच्चे भी पैदा कर करना चाहते हैं तो ये इंडिविजुअल आपका डिसीजन है कि आप फाइनेंशियली पांच बच्चों की परवरिश के लिए तैयार हैं कि नहीं। तो to determine the number to determine the number number of children in family, और कहीं ना कहीं सम, सरकार ने भी कहा है कि आप फैमिली कंट्रोल करिए, फैमिली प्लानिंग करिए, ताकि सरकार भी आपको सामाजिक सामाजिक तौर पे अपने स्तर पे सुविधाएं प्रोवाइड करा पाए बच्चों की देखभाल के लिए। जैसे कि हम दो हमारे दो बच्चे दो ही अच्छे, इस तरह के नारे लगाए गए, तब जाके कहीं ना कहीं अब इंडिया में जो है बर्थ रेट कम हुआ है, जागरूकता फैली है और फैमिली कंट्रोल करने का महत्व समझ में आया है लोगों को, और निरोध और कॉन्ट्रासेप्टिव्स जैसी चीज़ें जो है स्वास्थ्य केंद्र में मुफ्त मिलने लगी हैं, इनमें बहुत ज़्यादा एक्सपेंस नहीं होता है, ठीक है। तो पांचवा पॉइंट कहता है ताकि आप ये डिसाइड कर सके कि आपको कितने बच्चे पैदा करने हैं। ये तीन जो, ये जो पांच ऑब्जेक्टिव हैं, ये फैमिली प्लानिंग का बेसिक मोटिव है, ठीक है, कि अनवांटेड बर्थ टू अवॉइड करना, अनवांटेड बर्थ अवॉइड यानी कि ना चाहना, ठीक है, और to bring about wanted birth इच्छा के अनुसार बच्चे चाहना, ठीक है, रेगुलेट इंटरवल बिटवीन प्रेगनेंसीज, दो प्रेगनेंसी में अंतर रखना, ठीक है, to control the time at which birth occur in relation to the age of parents, age के अकॉर्डिंग जो है ये टाइम टाइम कंट्रोल करना कि आप अगर एज एज कितनी है तो हम एज के अकॉर्डिंग हम बच्चे पैदा करें, चाहे वो यंग एज हो, वो चाहे वो ओल्ड एज हो, ठीक है। तो determine the number of children in family, ये डिसाइड करना कि हमें कितने बच्चे पैदा करने हैं या हम कितने बच्चों का लालन पालन कर सकते हैं, हम कितने बच्चों की जिम्मेदारी उठा सकते हैं, ये सारी चीज़ें ऑब्जेक्टिव में आ जाती हैं फैमिली प्लानिंग के। तो फैमिली प्लानिंग हमने डिस्कस कर लिया है, अब हम पढ़ेंगे स्कोप ऑफ फैमिली प्लानिंग, ठीक है, जिसमें आपको डिटेल में समझ में आएगा कि सिर्फ और सिर्फ बर्थ कंट्रोल के बारे में फैमिली प्लानिंग नहीं है, फैमिली प्लानिंग में बहुत सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, ठीक है। तो वेट करिएगा इस वीडियो का। Thank you so much.